आज हम लोग कोशन करने वाले हैं यह मैंने बताया थे कि theorem 10.6 का एक सेकेंड अधर कोशन है या फिर सीधे कोशन भी पूछ सकता कोईजा में इसलिए मैं चाहूँ कि अगर आपने थिरम 10.6 का वीडियो नहीं देखा है तो अब जाके डिस्क्रिप्शन इसमें देख लो अगर आपने देख लिया आपको जानते हैं तो बहुत बरी बात है चलिए स्टार्ट करते हैं इस कोशन को कोशन संधाता हूं क्या है ? मतलब कि 2 है। कोशन करी बाते हैं वह मतलब कि इस दो में कोशन करना है। मतलब कि एक दिस्टेंस लियो क्या च्रिक लिए डो स्टार्ट का के मीमृटी सिरकल को जबहुत इसा और विकल अ खॉन के कर ना थिदो अर। मेरे चाहिए को से सिर्कल से हम जूग जनते हैं डिस्टेंस क्या आ गद मिएकर परपेंडीकुलर डिस्टेंस होगा से कॉड़ कि वर्थी ओपी हमारा एक पर्पेंडीकुलर डिस्टेंस गिवर इसी को मोगों को ब्राबर करें दिखाना है तो हम जानेगे कि इवन क्या है करने के लिए तो हमने एक construction यह करना है to prove op is equal to oq लिखना है और given क्या लिखना है कि इन circle with center two circles two common circles with center o and radius r and with center o dash and radius r a b and cd are two equal quads और op perpendicular to a b and o q o dash perpendicular to c d हम लोग बस यहाँ पर लिख देंगे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने given two to o construction लिख दिया given में क्या लिखाए two common circles with center o and radius r and with center o dash and radius r have equal quads a b and cd respectively जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने इंग्लिस में convert कर दी आप लोग अपना statement जहूर लिखेगा और यह अगर आपको लिखना है तो वीडियो को पाउसर को लिख सकते हो और क्या लिखा है op perpendicular to a b and o q o dash q perpendicular to cd अब है अब क्या प्रूप करना है op is equal to o dash q ठीक है join o to a and o dash 2 to c चलिए हम लोग करने जो बताया था हो लिख दिया अपसे दे प्रूप में आते हैं प्रूप में क्या करना है तो प्रूप करने से पहले में बस एक लाइन लिखना हूँ है कि as we know that we know that the perpendicular from center bisect the cord यह theorem 10.3 था अगर आपको उसका वीडियो चाहे तो भी उस दिस्क्रिप्शन लिट आपको मिल जाएगा therefore ap is equal to half ab similarly इस वाले circle में क्या हो जाएगा cq is equal to half cd हम लोग जानते हैं but ab is equal to cd तो half ab और half cd भी equal होगा therefore ap is equal to cq मैंने यहाँ पर एक line गाइब कर दिया है आपको क्योंकि आप लोग में जो help okay आप लोग समझ गया है तो यहाँ पर o p p is equal to c की मिल गया है इसको आप one माल लो यहाँ पर हम लोग ने one माल लिया तो चलिया आप आगे चलते हैं अब में पास जगह की कम है इसलिए मैं इधर आ रहा हूं अब इधर आते हैं नाव इन ट्राइंगल ओ बी ए एंड ट्राइंगल ओ क्यू ओ डास क्यू सी हम लोग क्या क्या मिल रहा है कि यह 90 डिग्री है यह 90 डिग्री एक वावर मिल गया ऐसी इकल्ट तो ऑसी रेडियस हमें मिल गया एपी इस इकल्ट सी क्यू फ्रॉम एक्यूस वन बिल गया बस इसी चीज़ को लोग यहां पर लिग देंगा जले फैंड जैसे का आप लोग देख सकते हैं कि मैंने वह सारी चीजे यहां पर लिग दिए जो मैंने आपको बताय ती क्या क्या बताया थी कि इंगालोफि एण ट्रैंगल एंगल Turkish फिन desafag抗ल यह में डाया है फिर एंगल ओपी एंगल यह वला यह विला फिर ऑगल पर यह अधर साइड था एक राइट एंगल था तो इसलिए आरेचस घ्रैटेरिया दों ट्रैइंगल को गया और इसलिए जानते हैं कि किसी वी जो ट्रैंगल के सारे पार्ट इक्वल होते हैं तो बाई कॉस्पॉंडिंग पार्ट ऑप कॉंगरेंगल ओपी इस इक्वल टू कोड़ as q हमारा यहहां पर प्रूब हो गया है तो अम इस वीडियो को अब ख़लू करेंगे लेकिन ख़लम करने से पहले मैं चांगा कि अगर आपको वीडियो पसंद में तो जानते हैं कि आप लोगो को लाइक लाइक करना है नहीं समय में आया तो डिसलाइक करना लेकिन कमें फिडिवेक ज़रू बता देना है ताकि आने वाले वीडियो उसी के नुसर बने और चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसी ही रोचक कोईशन थेोरम के लिए और जीके से भी जुड़ी वीडियो के लिए सब्सक्राइब दिस चैनल फोर मोर वीडियोस